Live news Pilani चैनल में आपका स्वागत है। इस समय हम लोग गोसा के ठीक सामने जहां पर ये ऊँटों का मेला लगा हुआ है और ये काफ़ी लंबे वर्षों से, काफ़ी कई सालों से ये मेला लगता आ रहा है और इस मेले में काफ़ी संख्या में ऊँट पधारे हैं, जो कि राजस्थान का जहाज़ है और राजस्थान का राज्य पशु भी है। तो हमारे साथ हैं इस समय, ये काफ़ी लंबे समय से इस मेले में आते रहते हैं और इनको काफ़ी अनुभव है इस मेले का। तो ये इस मेले के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे जो यहाँ पे लगा हुआ?
ये जी कई सालों से लग रहा है और बहुत बढ़िया मंडी है। यहाँ राजस्थान का और हरियाणा का बहुत पशु आता है और बिक्री ठीक होती है। सब लेने देने वाले यहाँ कार्य करता है, काफ़ी दुकानें आती हैं।
कितने सालों से ये मेला लग रहा है जहाँ तक आपका अनुभव है?
ये जी काफ़ी सालों से लग रहा है, कई पीढ़ियाँ हो ली हमारी आते हुए यहाँ।
कई पीढ़ियाँ होली।
हाँ जी।
इस मेले की अगर बात करें तो कितने ऊँट पहुँचे हैं यहाँ पर?
यहाँ पर जी कल थे चार सौ पाँच सौ के करीब।
चार सौ।
हाँ जी। और आज कुछ लोग जमींदार अपने घर चले गए, अब भी ढाई सौ तीन सौ ऊँट हैं।
मेरा नाम सुमेर सिंह है, हम चांदगोठी से आ रहे हैं और करीब चार पाँच साल हो गए हम मेले में आते हुए हमें। और अब की बार आए हैं ऊँट बेचने के लिए, लेकिन अब की बार ऊँट बहुत कम है यहाँ पे।
तो अब की बार जैसे कोविड का प्रॉब्लम रहा, लेकिन फिर भी यहाँ पर कुल मिलाकर कितने ऊँट आए और कितनी व्यापार हुआ है यहाँ पर, कितनी बिक्री हुई?
बिक्री तो यहाँ पे काफ़ी तेज़ है और पिछले सालों से ऊँटों में तेज़ी है कुछ। यहाँ पे करीब डेढ़ डेढ़ लाख रुपए के ऊँट बिके हैं और ये कोरोना की वजह से कम है ऊँट, वरना यहाँ बहुत ज़्यादा ऊँट आते थे।
अगर ऊँटों की कीमत की अगर बात करें तो अधिकतम कितनी कीमत के ऊँट यहाँ पे आए हुए?
डेढ़ डेढ़ लाख रुपए के ऊँट यहाँ आते हैं और नारनौल के ग्राहक, यूपी के और हरियाणा के, राजस्थान के, चारों तरफ के ग्राहक आते हैं यहाँ। ये मेला चलता है पाँच दिन।
पाँच दिन।
हाँ जी। आपके राजस्थान में बदराना जोड़ लगता है, ठेकेदारी प्रथा वहाँ होती है। ठेकेदार के थ्रू आप कहीं भी लगवा सकते हो, जैसे पिलानी, पीपली, डुलानिया, जगह पंचायत की पानी की व्यवस्था हो, व्यापारियों को सुविधा मिल जाए, हर जमींदार को मिल जाए, हर व्यापारी खरीदने वाले को सुविधा मिल जाए। ठेकेदार अपना ठेका ले ले, आपकी लिफाई सफाई ले ले। उनमें होती है खुट्टा पर्ची मेले में बढ़ने के लिए बीस तीस रुपये पर्ची के होते हैं, लिखाई के होते हैं दो सौ तीन सौ रुपये। इस तरीके से राजस्थान में भी लगाया जा सकता है।
जिस प्रकार से ऊँटों की संख्या लगातार घट रही है तो इसमें कैसे ग्रोथ की जा सकती है?
इसमें करो ठेकेदार अनाउंसमेंट करे, पेपर छपवाए, वो गांव-गांव बांटे, ऊँट अपने आप ले आएंगे व्यापारी और ज़मींदारों को पता चलते ज़मींदारों का ये ऊँटों की संख्या बढ़ जाएगी।
नहीं, जैसे व्यक्तिगत रूप से बात करें तो ऊँटों की संख्या वैसे कम होती जा रही है, जिस प्रकार से ट्रैक्टर के साधन बढ़ रहे हैं उसी प्रकार, लेकिन ऊँटों की संख्या में क्या वृद्धि हो सकती है?
ये वृद्धि हो सकती है जी। राजस्थान से जैसे बाड़मेर की तरफ से नागौर से आते हैं और डीडवाना सांडवा इस साइड से, सीकर साइड से बहुत पशु खरीद के लाते हैं व्यापारी। आपने पशुओं की कोई टेंशन नहीं, बालोतरा वगैरह वगैरह है ना, सब पशु आ जाते हैं।
बालोतरा बालोतरा मेला है,
ईब यहाँ से gogamedi लगेगी, इसको लगा देना आप, मतलब कि ईब से बीस दिन पहले क्यों?
अपना आप ले आऊँगा। पाकिस्तान के बॉर्डर तक कोई कमी को नहीं आवे, कोई कमी नहीं।
इसके बीच में तो एक मेला हमारे धरसू लगता है महेंद्रगढ़ डिस्ट्रिक्ट का, उसके बाद में ये आता है दस दिन बाद, उससे दस दिन पहले लगा दे, ठीक। और यहाँ से फिर गुगा मेड़ी माल चला जाएगा, बहुत क्रय विक्रय होगा। हाँ, ऐसे है कि तेल और डीजल के दाम बढ़ते जा रहे हैं, इससे ट्रैक्टरों की कटौती हो जाएगी और ऊँट हर एक ज़मींदार को चाहेगा, ऊँट की वृद्धि बहुत ज़रूरी है।
हम्म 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 हम्म।
किसी बात की कोई चिंता की बात नहीं, ऊँट बहुत काफ़ी संख्या में आ जाएगा। हाँ जी।
तो ये थे इस समय लोहारू से, जो कि यहाँ पर ऊँटों का मेला लगा हुआ है। इस मेले में आए हुए व्यापारी हैं और यहाँ पे करीब 500 संख्या में ऊँट पहुँचे हैं और डेढ़ डेढ़ लाख की कीमती ऊँट भी यहाँ पे पहुँचे हैं। लेकिन इस बार कोविड की वजह से ये संख्या ज़्यादा नहीं बढ़ पाई, अन्यथा ये हज़ारों से ऊपर ये संख्या में ऊँट यहाँ पे आते हैं। cemraman mohit kashwan के साथ Gajanand Dobra, live news pilani.